हेलो भाई, I am Anmol Srivastava, एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। सामने देख सकते हो आर्यन भाई बैठे हुए हैं अपने, ठीक है। तो इनकी जैसे आपने अभी एक फॉर्च्यूनर वाली वीडियो देखी होगी, ठीक है, जिसमें हमने फॉर्च्यूनर की बात की, एंडीवर की बात की और थोड़ी बहुत बीच में पजेरो की भी बात की थी, ठीक। उसके बाद में हमने एक दूसरी वीडियो डाली जिसमें हमने XUV 700 की थोड़ी बात की थी और केवल 700 की बात की थी और अपनी सफारी की बात की थी। है नहीं भले, लेकिन मतलब पता तो चलता ही है कि भाई देख तो रहे थे 700 जब ले रहे थे। इस वीडियो में हम Jeep compass की बात करते हैं क्योंकि भाई के पास वो भी है और वो अच्छी खासी चल भी गई है। कौन सा मॉडल है सबसे पहले तो ये बताओ, मतलब 2020 का, ठीक है, तो 2020 का मॉडल है, ओके।
मॉडल है 20।
तो कितने की पड़ी थी वो?
22 लाख की बड़ी।
22 के आसपास, ओके। तो 22 लाख Jeep compass, ठीक है, डीजल ही होगी वो, कोई बात नहीं है।
डीजल।
हाँ, तो अब जैसे बात करते हैं Jeep compass जब आप लेने गए जा रहे थे तो आपने और कौन कौन सी गाड़ी देखी थी उसके बाद?
हम्म। कोई गाड़ी नहीं देखी थी।
अरे कोई तो देख लेते, कोई नहीं देखनी।
कोई देखी नहीं, कोई नहीं देखी थी। जब लेनी थी तो वही लेनी थी, उसमें क्या ढकोसला करे, यहाँ भी जाओ वहाँ भी जाओ।
अच्छा, हाँ सही बात है,
अब इस कंपनी में जो गए आपने खरीदी नहीं, वो आपके बारे में बात बना रहा।
हाँ हाँ, बस ऐसे चले आए चाय पीने आए।
क्या मतलब, जहाँ जाओ, हाँ भाई, जहाँ जाओ वहाँ से लेके आओ कुछ।
<laughs> हाँ, तो ये चीज़ है। अच्छा, तो वो कितनी चला दिया लगभग उसको?
वो 1.5 लाख के आसपास है।
1.5 लाख किलोमीटर चला दिया, ओके। तो सर्विस भी अच्छी खासी आपने करा ली उसकी, है ना? मतलब 1.5 लाख किलोमीटर में हम कुछ नहीं तो हम मानते 7 से 8 सर्विस तो करा ही ली होंगी, ज़्यादा हो चुकी।
ज़्यादा हो चुके हैं, ज़्यादा हो चुके हैं।
चलिए, तो बात करते हैं अगर मैक्सिमम सर्विस कॉस्ट की, तो जीप में आपने मतलब मैक्सिमम सर्विस कॉस्ट कितनी दी है?
1.5 लाख दिए।
1.5 लाख। वही जो इंसिडेंट जो हुआ था वो इंसिडेंट, हाँ हाँ,
हाँ हाँ हाँ, नहीं उसमें नहीं, एक बार उसमें कुछ गाड़ी में इशू आ गया था, कुछ इंजन इशू थे।
क्या इशू आ गया था? अच्छा, इंजन से रिलेटेड इशू था।
हाँ,
तो बताना चाहेंगे तो बता भी सकते हैं उसके बारे में।
अब एग्जैक्टली याद नहीं, समय भी हो गया ना सर्विस कराए।
अच्छा, उन नहीं जब गाड़ी लिया था उसी समय था कि मतलब थोड़े टाइम के बाद?
उसी समय नहीं, उससे काफ़ी बाद, काफ़ी बाद।
अच्छा अच्छा अच्छा, ओके। तो 2020 मॉडल मतलब लगभग 4 साल हो गए उस गाड़ी को ना। तो 1.5 लाख, तो 1.5 लाख रुपए है ना एक टाइम का।
1.5 लाख रुपए। हाँ,
सबसे कम मिनिमम कॉस्ट कितनी दी है सर्विस की?
मिनिमम दी होगी 30,000 तक।
मतलब थोड़ी महंगी है, कॉस्टली सर्विस जाती है उसकी। ओके, हाँ।
जर्मन गाड़ी महंगी पड़ती है।
आने पे आते हैं, सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं पिकअप वाइज और परफॉर्मेंस वाइज। टॉप स्पीड कितनी ले जा चुके हैं आप?
220
220, ओके।
फुल, मतलब फुल जितनी जा सकती है फुल।
हाँ, जितनी जा इतनी ही जा लेके जा चुके हैं। अच्छा, उस समय स्टीयरिंग का फीडबैक कैसा रहा?
बहुत अच्छा था, छोड़ दो आप, वो सीधा जा रही है, कोई इशू नहीं, आज भी वही है।
क्योंकि जीप, हाँ हाँ मतलब जीप में, हाँ
स्टेयरिंग आप कंपटीशन ही नहीं है कोई,
मतलब स्टीयरिंग का जो फीडबैक है जो 4 साल पहले था वही आज भी है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं आया।
वही है वही है। <clears throat>
ठीक है। तो अभी एक इंसिडेंट आप बता रहे थे, पिछली वीडियो में भी बताया था, लेकिन ये वीडियो एक पर्टिकुलर कंपास के लिए है, तो <coughs> इस वीडियो में हम उसके बारे में पूछते हैं। तो वो क्या इंसिडेंट था, तो वो ज़रा सा आप बताएं फिर से।
मैं अपनी बुआ के यहाँ से लौट रहा था, मैं एक्सप्रेस वे पे था, मेरी गाड़ी का टायर 160 पे फट गया।
ओके। अच्छा, पीछे वाला।
मुझे हाँ, मुझे शीशे में देख के महसूस हुआ, खट दगने के दग गया तब महसूस भी नहीं हुआ।
ओके। हाँ
और भगवान की दया से मेरे घर में किसी को चोट भी नहीं है गाड़ी में, और मतलब गाड़ी में भी कोई दिक्कत नहीं है, केवल टायर में इशू थे, तो वो
हाँ। अच्छा अच्छा। तो मतलब जैसे होता है कि 160 की Speed पे आप चला रहे हो, ठीक है, कोई भी टायर अगर कुछ भी होता है तो गाड़ी डिसबैलेंस हो जाती है, है ना?
हो जाती वो उसका गाड़ी का खुद का वेट इतना है कि वो डिसबैलेंस नहीं हो,
तो हाँ, तो अच्छा वो नहीं हुई, तो ये चीज़ अच्छी।
नहीं
अच्छा, तो गाड़ी में कोई डैमेज तो नहीं आया, केवल टायर के अलावा?
कोई कुछ कुछ नहीं हुआ था, बता रहा हूँ, कुछ नहीं, ना घर में किसी को चोट लगी ना गाड़ी में कुछ हुआ।
टायर के अलावा। ओके। हाँ। ओके। तो अच्छा, उन वो इंसिडेंट मतलब ऐसा रहा कि मतलब जो
और जिसको मैंने बताया कि 160 पे फटा और कुछ हुआ नहीं, तो आदमी मानने को नहीं तैयार।
हाँ, मैं खुद नहीं मानूंगा तो दूसरे को तो बात छोड़ दो।
हम्म,
160 पे गाड़ी का टायर फट रहा हो, कुछ हो नहीं रहा है, मतलब गाड़ी में भी कोई डैमेज नहीं आ रहा है, ऐसा कैसे हो सकता?
कुछ नहीं हुआ, कोई डैमेज नहीं हुआ।
खैर चलो कोई बात नहीं, अब आप बता रहे हो तो इसका मतलब हुआ ही होगा। अच्छा, उस समय जब जब ये इंसिडेंट हो गया, ठीक, उसके बाद गाड़ी के लिए और इज्जत बढ़ गई होगी कि यार मतलब जो है जितना पैसा हमने लगाया वो जो है उसने वर्थ मतलब बचा लिया।
हम्म, वर्थ it था।
मेन गाड़ी आदमी इसीलिए लेता है कि हम सेफ रहे अगर ए से बी पॉइंट पे जा रहे हैं, ठीक।
हाँ,
तो अच्छा, तो 1.5 लाख किलोमीटर चला दिया, तो उसमें आप एवरेज कितना निकाल रहे हो?
10 का सिटी में।
10 शहर में, और हाईवे पे जैसे निकल जाओ
14
120 140 की Speed तक 14, फिर भी ठीक है, मतलब पावरफुल गाड़ी के हिसाब से और 5 सीटर के हिसाब से सही है।
14 14।
तो अच्छा, जैसे पीछे 5 सीटर है तो उसमें 5 ही लोग बैठा लेते हैं पूरी गाड़ी में, कि मतलब कि थोड़ा और बढ़ा भी लेते हैं, 5 को 7 सीटर बना लेते हैं कुछ लोग।
पूरे 5 आ जाता है आराम से, कोई इशू नहीं होता। हाँ बढ़ जाए, बढ़, हाँ बढ़ जाएगा, उसमें इशू नहीं है।
हाँ।
5 तो नहीं कर सकते हैं, 4 नहीं।
ओके, तो वो चीज़ है। हाँ, तो अब अगर बात करें, जैसे 4 साल आपने उसको अच्छे से चला लिया, ठीक, सर्विस भी आपने आप सारी कंपनी में ही कराते हो जीप की ना, तो सर्विस को अगर रेट करना हो तो आप उसको सर्विस को कितना रेट करोगे?
हम्म, कॉस्टली है मगर अच्छी है।
हम्म।
हम्म,
फिर भी आउट ऑफ 10 अगर रेटिंग देनी हो कितना देंगे?
8 8।
8। मतलब किसी कोई भी इतने रिव्यू बनाए, मतलब 3 वीडियो बनाई है, अभी भी किसी किसी की सर्विस आपने 9 9 9 तक नहीं पहुंचे, ऐसा क्यों?
हम्म, सर्विस, हाँ मतलब जितना एक्सपीरियंस बताएगा वही ना कहूँगा, झूठ थोड़ी कह दूंगा।
ये भी सही बात है। मतलब 8 नंबर तो 2 नंबर क्यों काट रहे हैं आप सर्विस का?
कॉस्टली है सब गाड़ियों जितनी मेरे घर में है, सब में सबसे ज़्यादा कॉस्टली है
अच्छा। हाँ सही बात है।
ये है।
हाँ मतलब मिनिमम 30,000 रुपये लगभग सर्विस में जाएगा ही उसका। मैक्सिमम आप 1.5 लाख भी दे चुके हो।
हम्म।
एक एवरेज की बात करें तो लगभग 40 से 45-50 हज़ार जाना ही जाना है, है ना। तो इस हिसाब से और 22 लाख की गाड़ी के हिसाब से थोड़ा सा कॉस्टली है ही है वो।
कुछ नहीं।
अच्छा, अब जैसे 4 साल आपने उसको चला लिया, 1.5 लाख किलोमीटर चला लिया, उसकी रिलायबिलिटी भी पता चल गई आपको कि हाँ गाड़ी रिलायबल है, ठीक।
हम्म।
तो अब अगर सेम गाड़ी मतलब Jeep compass ही जो नई वाली अभी आ रही है, अगर लेनी हो तो अब आप वो लोगे कि और कोई जो उसके कॉम्पिटिटर है जैसे XUV 700?
हम्म। self drive करेंगे, अगर वही सेम फील आ रही है तो नो डाउट ले लेंगे, और नहीं आ रही है तो फिर स्विच करना पड़ेगा।
हाँ हाँ, अच्छा, तो चेंज करना पड़ेगा। अच्छा, अगर स्विच करना पड़े मान लेते हैं, तो फिर किस गाड़ी पे जाओगे आप?
हम्म। हम्म। अब जब लेने जाएंगे तो फिर चेक तो सब करेंगे ही।
भाई देखो XUV 700 आप चला ही रहे हो, लगभग सेम ही सेगमेंट की है वो, ठीक।
हाँ। हाँ।
सफारी आप देखे हो, चलाए भले नहीं हो, ठीक, लेकिन मतलब देखे हो उसके भी, उसका मतलब पता है सारी चीज़ें, ठीक।
हम्म। हम्म।
यही तीन गाड़ी आती हैं।
क्रेटा भी आती है।
क्रेटा लेकिन इसके मुकाबले तो वो नहीं है, मतलब अगर बात करें जो,
5 सीटर की बात कर रहे हैं ना?
नहीं 5 सीटर की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, जो सेगमेंट है वो ये क्रेटा से बड़ी गाड़ी है, ठीक है।
हाँ। तो
तो मतलब जो ये हैरियर वाले सेगमेंट एक तरीके से कह सकते हैं, है ना, हैरियर वाला जो सेगमेंट है, तो उसमें यही 3-4 गाड़ियाँ आती हैं।
हाँ, हैरियर। हैरियर एक्सपीरियंस नहीं किया चला के।
अच्छा, पुरानी वाली भी और फेसलिफ्ट वाली भी, तो अच्छा ठीक।
हाँ, दोनों ने।
तो अब एक्सपीरियंस नहीं किया तो खैर क्या ही बताए चलाने के मामले में, तो खैर कोई बात नहीं, चैनल पर रिव्यू पड़ा है देख लीजिएगा, समझ में आ जाएगा। गाड़ी खैर अच्छी है वो। अच्छा, तो अगर बात करें हम Jeep compass और जो हैरियर है लेटेस्ट वाली, है ना, फीचर्स वाइज, और मतलब क्योंकि Jeep compass में कोई उतने ज़्यादा फीचर्स आज वाली में भी नहीं आते, ठीक।
हम्म। हम्म। लेकिन उसका इंफोटेनमेंट देख के अच्छा लगता है।
हाँ, इंफोटेनमेंट अच्छा है, उसमें सनरूफ भी आती है, मतलब ये जो बेसिक फीचर्स हैं जो मतलब लगभग उस प्राइस की प्राइस रेंज में हर गाड़ी में आ रहे हैं, ठीक।
हम्म।
लेकिन अगर बात करें आउट ऑफ मतलब दोनों के कंपैरिजन में हैरियर और Jeep compass में आपको किसका फील गुड फैक्टर ज़्यादा लगता है?
हम्म। लुक लुक अच्छा है हैरियर का।
हैरियर का लुक अच्छा है, हाँ हाँ, और इंटीरियर थोड़ा सा उन्होंने बहुत ही अच्छा ही इम्प्रूव किया है।
रेंज रोवर का लुक है उसमें। हम्म। हम्म।
अच्छा, अभी अगर आपके पास में 25 लाख रुपए हो और आपको कहा जाए कि आपको हैरियर लेनी है, तो आप जाओगे उसको लेने?
हम्म। चलाएंगे पहले, देखेंगे, फील भी तो करेंगे।
अच्छा, हाँ,
जीप के मुकाबले अगर कोई गाड़ी लेनी है तो फील तो करनी पड़ेगी।
सही बात है। तो मतलब जीप में ऐसा है कि मतलब उसके उसके अलावा बहुत मतलब ऐसा स्टीयरिंग फीडबैक और इंजन फीडबैक ऐसा है कि स्विच करना थोड़ा सा।
स्विच करना मुश्किल है। कंपास को स्विच करना मुश्किल है।
तो ये चीज़ है, मतलब कंपास ने बिल्कुल मतलब अपना दबदबा बना के रखा है कि मतलब एक बार अगर हम कंपास चला लेंगे तो दूसरी गाड़ी पे स्विच करना थोड़ा सा डाउट में रखेगा आदमी को।
डाउट में रखेगा आदमी।
हाँ, तो ये चीज़ है। ओके, तो आउट ऑफ 10 अगर कंपास को रेट करना हो तो आप कितना रेट करोगे?
10 on 10।
10 ऑन 10, मतलब कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, तो यही था भाई Jeep compass का रिव्यू। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care and.